नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं आज के जमाने में हम लोग अपने फोन्स को ऑन एवरेज 2600 बार टच करते हैं एक दिन में। इतना ही नहीं, एक रिसर्च के अनुसार एक आम इंडियन का कोविड के बाद से screen time रहा है सात घंटे हर दिन। यानी हर दिन सात घंटे हम इसकी तरफ देखते रहते हैं, कभी Social Media पर स्क्रॉल करते हुए, कभी YouTube पर ये वीडियोस देखते हुए, कभी नेटफ्लिक्स पर फिल्में देखते हुए, तो कुछ भी करते हुए। सात घंटे अगर आप इस पर बर्बाद कर रहे हो, इससे ना सिर्फ आपकी बाकी जिंदगी पर असर पड़ता है, आपकी पढ़ाई पर, आपकी जॉब पर, आपके बिजनेस पर, आपकी हॉबीज पर, बल्कि यहां भी असर पड़ता है। कुछ लोगों के लिए अगर आप उनका फोन उनसे ले लोगे, वो इरिटेट होना शुरू हो जाते हैं, रेस्टलेस हो जाते हैं और कुछ लोग स्ट्रेस भी फील करते हैं। इसमें कोई डाउट नहीं है, ये चीज एक addiction बन चुकी है और बहुत कम लोग इसकी बात करते हैं। इसलिए आज के वीडियो में दोस्तों आइए जानते हैं इस addiction के पीछे की साइंस क्या है, इससे आपकी जिंदगी पर क्या असर पड़ रहा है और सबसे इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है इसका सॉल्यूशन यहां पर।
I can't stop looking at my phone.
Sounds, animations, endless content, notifications.
It really became this constant bombardment of the highlight reel of everyone else's life.
Lifestyles modeled. You see vacation destinations modeled, fashions, manners of speech, ways of engagement.
Rewards of social media activate the dopamine reward systems.
We're living inside of 2 billion Truman Shows. This is checkmate on humanity.
दोस्तों आप यकीन नहीं करोगे, लेकिन social media addiction को एक्चुअली में कंपेयर किया जा सकता है सिगरेट, alcohol, drugs और गैम्बलिंग के addiction से। सुनकर बहुत अजीब लगता है क्योंकि कोकेन और Social Media ये दो कितनी अलग-अलग चीजें हैं। बात बिल्कुल सही है, ये बहुत अलग-अलग चीजें हैं, लेकिन जो आपकी बॉडी के अंदर addiction होता है उसे काफी हद तक कंपेयर किया जा सकता है। आपकी बॉडी किसी भी addiction को लेकर एक पैटर्न फॉलो करती है जिसे डोपामिन पैटर्न कहा जा सकता है। पहले हम यह समझते हैं कि ये डोपामिन क्या होता है। डोपामिन एक न्यूरोट्रांसमीटर है जो हमारे ब्रेन में बनता है। ये इसका केमिकल फॉर्मूला है, एक बेंजीन रिंग, दो साइड में हाइड्रोक्सिल ग्रुप्स और एक अमाइन ग्रुप अटैच्ड है इथाइल चेन पर। किसी भी न्यूरोट्रांसमीटर का काम होता है आपके दिमाग में एक जगह से दूसरी जगह तक मैसेज पहुंचाना, सिग्नल देना। फॉर एग्जांपल ऑक्सीटोसिन जो होता है उसे लव हार्मोन कहा जाता है, वो रिलेशनशिप्स में बॉन्डिंग के वक्त काम आता है। सेरोटोनिन जो होता है वो मूड स्टेबलाइजर होता है, आपके मूड को स्टेबल रखता है। तो डोपामिन का क्या काम हुआ यहां पर? बहुत से लंबे समय तक साइंटिस्ट को लगता था कि डोपामिन एक प्लेजर केमिकल है, जब भी हम खुश होते हैं तो उसके पीछे डोपामिन रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन यह चीज सच नहीं है। लेटेस्ट रिसर्च के अनुसार साइंटिस्ट का मानना है कि जो खुशी हमें मिलती है वो एक्चुअली में डोपामिन की वजह से नहीं बल्कि एंडोर्फिन्स की वजह से मिलती है। एंडोर्फिन्स ही हैं जो हैप्पीनेस बूस्टर का काम करते हैं और पेन रिलीवर का काम करते हैं हमारी बॉडी के अंदर। डोपामिन का एक्चुअली में मोटिवेशन और रिवॉर्ड से लेना देना है। जब हमारे दिमाग को लगता है कि कुछ ऐसी एक्टिविटी होने वाली है जिससे हमें खुशी मिलेगी, तो उसका इंतजार करते ही, उसकी एंटिसिपेशन में ही हमारे डोपामिन लेवल्स बढ़ जाते हैं। इसे एक एग्जांपल से समझाता हूं। याद कीजिए जब आप छोटे थे और अपने पापा का घर आने का इंतजार कर रहे थे। आप जानते थे कि पापा आपके लिए चॉकलेट लाने वाले हैं, लेकिन आपको यह नहीं पता था कि पापा घर कब आ रहे हैं। तभी फोन बजता है और फोन करके पापा बताते हैं कि वो घर कब आएंगे।
पापा का फोन आया है, वो मेरी फेवरेट चॉकलेट लाने वाले हैं। आपने वो चॉकलेट खाई नहीं है, लेकिन पापा के घर आने के इंतजार करते करते ही आपके मुंह में पानी आने लग जाता है, क्योंकि आपका दिमाग जानता है कि क्या टेस्ट उसे मिलने वाला है यहां पर चॉकलेट का। चॉकलेट एक रिवॉर्ड है यहां पर, वो रिवॉर्ड आने वाला है, लेकिन इसकी एंटिसिपेशन में ही, उस चॉकलेट का इंतजार करते ही आपके डोपामिन लेवल्स बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से आपको एक्साइटमेंट होती है और खुशी मिलती है। इस सिचुएशन में कुछ भी गलत नहीं है, एक आम इंसान की हेल्दी बॉडी इसी तरीके से काम करेगी। डोपामिन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी मोटिवेशन में, आपकी मेमोरी में और आपकी लर्निंग में। डोपामिन का एक ऑप्टिमम लेवल बहुत अच्छा रहता है आपकी बॉडी के लिए, लेकिन ये ज्यादा हाई या ज्यादा लो नहीं होना चाहिए। प्रॉब्लम तब आती है जब आपको ये रिवॉर्ड मिल जाता है, आपका ब्रेन डोपामिन ट्रांसमिशन को कम कर देता है, बेसलाइन से भी नीचे ले जाता है। और जब सेम चीज का आपको एक्सपोजर बार-बार मिलता रहता है तो इससे दिमाग में आपके एक chronic dopamine deficit state create हो जाती है, जब डोपामिन लो लेवल तक कंसिस्टेंटली रह रहा है। इससे प्लेजर आपको सेम लेवल का नहीं मिल पाता, सेम लेवल की खुशी नहीं मिल पाती। उस सेम लेवल की खुशी पाने के लिए आपको और ज्यादा स्टिमुलाई चाहिए होता है। थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा ये, फिर से एग्जाम्पल से समझाता हूं। मान लो आपको चॉकलेट मिल जाती है, अगले दिन आपके पापा एक और चॉकलेट लाकर देते हैं, तीसरे दिन एक और चॉकलेट, चौथे दिन और चॉकलेट, पांचवें दिन और चॉकलेट, हर दिन चॉकलेट आती रहती है। और आठवें दिन तक क्या जब आपके पापा की कॉल आएगी आपके अंदर सेम एक्साइटमेंट आएगी? क्या आपको सेम खुशी मिलेगी अपने पापा का इंतजार करते हुए? नहीं मिलेगी। पिछले सातों दिन से आपको हर रोज चॉकलेट मिल रही है, वो बात नहीं रही अब चॉकलेट में। इस कॉन्सेप्ट को साइकोलॉजी में कहा जाता है हेडोनिक ट्रेडमिल। दुनिया में ऐसी कोई चीज नहीं है जिसे हर दिन अगर आप लेते रहोगे तो आपको उतनी ही खुशी मिलेगी। इमेजिन कर लो आपने आईआईटी का एंट्रेंस एग्जाम क्रैक कर दिया, जिस दिन आपको रिजल्ट मिले, जिस दिन आपको पता चला कि आपने आईआईटी क्लियर कर लिया है, अब आप आईआईटी में पढ़ने जा सकते हो, आप तो खुशी से नाचने लग जाओगे उस दिन, सबको फोन करके बताओगे। अगले दिन भी सुबह उठकर बहुत खुशी होगी आपको, पूरे दिन मूड अच्छा रहेगा आपका। लेकिन इमेजिन करो एक महीने बाद, क्या एक महीने बाद भी आप खुशी से नाच रहे होगे कि आईआईटी में क्वालिफाई हो चुके हो? नहीं करोगे आप ये। अगर लोगों ने आपको ये करते हुए देख लिया तो लोग आपको पागल बुलाएंगे। आज पता चला है कि आईआईटी में एडमिशन हो गया, आज खुश हो ठीक है, लेकिन एक महीने बाद भी अगर आप उतनी ही खुशी से नाच रहे हो तो ये नॉर्मल नहीं है। सेम चीज कही जा सकती है आईएएस ऑफिसर बनने के लिए, प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए। ये एक ट्रेडमिल की तरह है जिसपे आपको चलते रहना पड़ता है सेम लेवल ऑफ हैप्पीनेस पाने के लिए। आईआईटी में एडमिशन होने के एक साल बाद शायद आपका सपना होगा कि आप इतने अमीर बन जाओ कि हर महीने एक फाइव स्टार होटल में जाकर खाना खा सको। पहली बार जब ये करोगे बहुत एक्साइटमेंट होगी, लेकिन जब आप अमीर बन जाओगे और फाइव स्टार होटल में जाकर खाना खाना आपके लिए रूटीन चीज बन जाएगी तो उत-, वो बात नहीं रहेगी उसमें। फिर उतनी खुशी पाने के लिए अब आपको कुछ और नया करना पड़ेगा, उससे भी ज्यादा अमीर बनना पड़ेगा या कोई और नए सपने को अकम्प्लिश करना पड़ेगा। अब सेम चीज दोस्तों आपकी जिंदगी में अचीवमेंट्स के लिए ही नहीं बल्कि cigarettes और drugs के लिए भी एप्लीकेबल है। एक इंसान जब पहली बार drugs लेता है, drugs की एक बहुत छोटी सी मात्रा भी उसे एक बहुत बड़ी किक देती है, बहुत खुशी मिलती है उसे। लेकिन धीरे-धीरे उसे और ज्यादा drugs कंज्यूम करने पड़ते हैं सेम लेवल की किक पाने के लिए।
सेम लेवल की खुशी पाने के लिए। और देखते ही देखते वो कुछ ग्राम्स ड्रग कंज्यूम करने लग जाता है, भारी मात्रा में ड्रग्स लेने लग जाता है और बुरी तरीके से एडिक्टेड बन जाता है ड्रग्स से, क्योंकि उसके दिमाग को जो खुशी मिल रही थी एक सेम क्वांटिटी ऑफ ड्रग्स से, वो धीरे धीरे कम होती रहती। Social Media का addiction भी एक सिमिलर तरीके से ही काम करता है। जब आप अपने फोन पर एक नोटिफिकेशन को देखते हो, आपका दिमाग रिवॉर्ड एक्सपेक्ट करता है, डोपामिन रिलीज होता है। किसी ने आपकी फोटो लाइक कर दी, किसी ने अच्छा कमेंट कर दिया आपकी फोटो पर, आपको खुशी मिलती है, एक इंस्टेंट रिवॉर्ड यहां पर आपको मिल जाता है। आपका दिमाग डायरी एंट्री में लिखता है, इस चीज से मुझे खुशी मिली है, मैं ये दोबारा से करूंगा। लेकिन धीरे धीरे वो एक्साइटमेंट कम होती रहती है। सिर्फ 100 लाइक्स, सिर्फ 20 कमेंट्स, सिर्फ 2 मैसेजेस और 10 फ्रेंड रिक्वेस्ट काफी नहीं है, मुझे और चाहिए। और धीरे धीरे आप इसके अंदर गिरते चले जाते हो। अब एक सवाल शायद आपके मन में यहां पर आए कि जितने भी मैंने एग्जाम्पल्स अभी दिए आपको, उन सब में न्यूरोलॉजिकल प्रोसेस जो होने लग रहा है वो तो सेम है, तो हर चीज से हम इतने एडिक्टेड क्यों नहीं बन जाते? आईआईटी क्लियर करने से एडिक्टेड क्यों नहीं बनते? पैसे कमाने के लिए एडिक्टेड क्यों नहीं बनते? सिर्फ ड्रग्स, सिगरेट, अल्कोहल्स और Social Media जैसी चीजों से ही एडिक्टेड क्यों बनते हैं? इसके पीछे दो मेन रीजंस हैं दोस्तों। पहला है ईज ऑफ एक्सेस और दूसरा है स्पीडी रिवॉर्ड। जो चीजें यहां पर हो रही हैं, कितनी इजीली एक्सेसिबल है वो और कितनी जल्दी आपको उनका रिवॉर्ड मिल रहा है, ये दो रिस्क फैक्टर्स हैं यहां पर किसी भी चीज से एडिक्टेड बनने के। अब चॉकलेट्स अगर आपको आसानी से मिलती रहे, जल्दी जल्दी मिलती रहे, तो डेफिनेटली आप चॉकलेट के भी एडिक्ट बन सकते हो। शुगर addiction एक्चुअली में एक चीज होती है, लेकिन आईआईटी क्लियर करने के एडिक्ट आप इसलिए नहीं बन सकते क्योंकि वहां पर कोई स्पीडी रिवॉर्ड नहीं मिल रहा। आपको सालों भर मेहनत करनी पड़ती है उस रिवॉर्ड को पाने के लिए। पैसे कमाने के एडिक्ट आप तभी बन सकते हो जब आपके पास ईज ऑफ एक्सेस हो, कोई आसान तरीका हो पैसे कमाने का और एक स्पीडी रिवॉर्ड भी मिल रहा हो, जल्दी से आपको ज्यादा पैसे भी मिल रहे हो। यही चीज होती है एक्चुअली में गैम्बलिंग addiction में। जो लोग गैम्बल करते हैं अपने पैसों के साथ जाकर कसीनो में पैसे लुटा देते हैं, उनके लिए ईज ऑफ एक्सेस है। उन्हें दिख रहा है कि यहां पर इस कसीनो मशीन में जाकर मैं ज्यादा पैसे कमा सकता हूं, तो बहुत जल्दी से उसे आसानी से वो एक्सेस कर सकते हैं और रिवॉर्ड भी इंस्टेंटली उन्हें मिल सकता है, स्पीडी रिवॉर्ड भी है। तो इसलिए गैम्बलिंग का एडिक्ट होना बहुत आसान है। लेकिन अपना बिजनेस खोलकर जॉब से धीरे धीरे करके ज्यादा पैसे कमाना, उसका एडिक्ट बनना इतना आसान नहीं है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, क्योंकि वहां पर कोई स्पीडी रिवॉर्ड नहीं है और इजी एक्सेस नहीं है। अब इन्हीं चीजों को Social Media के पर्सपेक्टिव से देखते हैं। Social Media और आपका फोन बहुत ही इजी टू एक्सेस है। Facebook हो, twitter हो या instagram हो, आपको बस अपना फोन उठाना है, यहां से फोन को अनलॉक करना है और एक टैप किया, ये तीनों ऐप्स खुल गई। दूसरी चीज, स्पीडी रिवॉर्ड भी आपको मिलने लग रहा है। जो लाइक्स आपकी पोस्ट पर आ रहे हैं, जो कमेंट्स लोग करने लग रहे हैं, जो मैसेजेस लोग करने लग रहे हैं, ये Facebook पर हो गया, लेकिन इसके अलावा twitter पर, instagram पर, YouTube पर जो वीडियोस आप देख रहे हो, उनसे जो आपको एंटरटेनमेंट मिल रही है, जो कॉमेडी होंगे शायद वो वीडियो, जो हंसी आपको आ रही है, ये एक रिवॉर्ड है। कुछ टाइम पहले मैंने वीडियो बनाया था YouTube वर्सेस tiktok. इसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे tiktok ऐप जो है उसका ईज ऑफ एक्सेस और स्पीडी रिवॉर्ड और भी ज्यादा है किसी और Social Media के कंपैरिजन में। tiktok में आपको वीडियो सर्च करने की भी जरूरत नहीं है, आपको बस स्वाइप करना है। अगर आप स्वाइप ना भी करोगे तो अपने आप नेक्स्ट वीडियो प्ले होने लग जाएगा और रिवॉर्ड इतनी जल्दी आपको मिलता है, हर 20 से 25 सेकंड में एक नया रिवॉर्ड मिलने लग रहा है। इसलिए tiktok जैसी ऐप और भी ज्यादा एडिक्टिव है instagram, YouTube के कंपैरिजन में। YouTube पे ईज ऑफ एक्सेस थोड़ा रुक जाता है क्योंकि कई बार आपको वीडियो खुद से सर्च करना पड़ता है और खुद से जाकर टैप करना पड़ता है किसी वीडियो पर। tiktok में ऑटोमेटिकली प्ले हो जाता है वीडियो जैसे ही आप ऐप खोलोगे और अपने आप स्वाइप होता रहता है वो नीचे। इसे आप बाकी एक्टिविटीज से कंपेयर करो। मान लो आप एक किताब पढ़ना चाहते हो, उसमें पेशेंस लगता है आपको। जब तक आप कुछ पन्ने पढ़ नहीं लोगे किताब के तब तक आपको रिवॉर्ड नहीं मिलेगा, उसमें काफी समय लग रहा है। अगर आप बाहर खेलने जाना चाहते हो, आपको टी शर्ट पहननी पड़ेगी, निकरे पहननी पड़ेगी, जूते पहनने पड़ेंगे और बाहर चल के जाना पड़ेगा, फिजिकल एक्सर्जन हो गया आपकी बॉडी को, तो थोड़ा और ईज ऑफ एक्सेस कम हो गया। अगर आप दोस्तों से मिलने जाना चाहते हो, उन्हें फोन करना पड़ेगा, प्लान बनाना पड़ेगा, ड्रेस पहननी पड़ेगी, बाहर जाना पड़ेगा, ईज ऑफ एक्सेस और भी ज्यादा मुश्किल हो गया। सबसे बेकार और खतरनाक चीज पता है क्या है दोस्तों? ये सारी Social Media कंपनीज ने जानबूझकर अपनी ऐप्स को ऐसा बना रखा है। उन्होंने बहुत डिटेल में स्टडी किया कि साइकोलॉजिकली किससे लोग ज्यादा आकर्षित होते हैं, किन चीजों से ज्यादा लोग एडिक्टेड बनते हैं, क्या करने से लोग हमारी ऐप्स का ज्यादा इस्तेमाल करेंगे, ज्यादा स्क्रीन पर टाइम बिताएंगे, और उन्होंने इसी तरीके से मैनिपुलेट किया अपनी ऐप्स को। इन कंपनीज ने आप लोगों को एक शिकार की तरह देखा और आपके लिए बड़ी ही चालाकी से वहां पर जाल बिछाया। ये प्रोफेशनल लोग जिन्हें बड़ी-बड़ी सैलरीज मिल रही हैं, इन्होंने हाई लेवल साइकोलॉजिकल एनालिसिस करी, लोगों की सर्विस किए, ये सब पता करने के लिए। कलर स्कीम से लेकर जो लेआउट होगा बटन्स का ऐप के अंदर, इन सब चीजों का ध्यान रखा है इन्होंने। पहले एक जमाना होता था जब आप facebook में नीचे स्क्रॉल करते गए तो स्क्रोलिंग खत्म हो जाती थी, जब आपने अपनी सारे दोस्तों की पोस्ट पढ़ ली थी तो। लेकिन अब इन्होंने infinite स्क्रोलिंग ऐड कर दी है। आप स्क्रॉल करते चले जा सकते हो, करते चले जा सकते हो, कुछ ना कुछ facebook आपको जबरदस्ती दिखाता ही रहेगा, क्योंकि इनका मेन मकसद है यहां पर जितने घंटे आप ज्यादा बिताओगे facebook पर उतना ही ज्यादा अच्छा है। ट्रेडिशनली हमारी सोच यही रही है कि हम खुद से एक्सप्लोर करें, नए लोगों से मिले, नई जगहें घूमें, नई हॉबीज सीखें, नई नॉलेज गेन करें। लेकिन कुछ भी नया एक्सप्लोर करने में पेशेंस चाहिए होता है और समय लगता है। जो ईज ऑफ एक्सेस और स्पीडी रिवॉर्ड आपके फोन से आपको मिलता है वो कहीं और ज्यादा है, इसलिए उसे करना कहीं और ज्यादा आसान है। Social Media का यह addiction आपकी जिंदगी के लिए हानिकारक है ढेर सारे अलग-अलग रीजंस की वजह से। पहला और सबसे सिंपल रीजन आपको लगेगा कि आपका टाइम बर्बाद हो रहा है, ये तो सिर्फ एक सरफेस लेवल रीजन है। इसके अलावा रेडिकलाइजेशन बढ़ता है। एल्गोरिथम अगर आपको आपकी पसंद की ही चीजें दिखाएगा तो पॉलिटिकल व्यू पॉइंट्स भी आपके एक एको चेंबर में बन जाते हैं। अगर आप राइट विंग पोस्ट लाइक करोगे आपको सिर्फ राइट विंग चीजें दिखेंगी, लेफ्ट विंग चीजें लाइक करोगे सिर्फ आपको वही चीजें दिखेंगी। दूसरा, इनसिक्योरिटी और डिप्रेशन बढ़ती है। बहुत से लोगों को Social Media पर देखकर लगता है कि ये कितने अच्छे दिखने वाले लोग हैं, जब वो लोगों को फिल्टर्स के अंदर देखते हैं। जो टीनेजर्स हैं वो और एंग्शियस फील करते हैं और ज्यादा डिप्रेस होते हैं, स्पेशली जब उन्हें कम लाइक्स मिलते हैं। तो Facebook की अगर आप कोई ऐड देखोगे तो मार्क जकरबर्ग ने एक ऐसी इमेज बना रखी है कि दो अनजान लोग जो इंट्रोवर्टेड हैं वो एक दूसरे से Facebook पर बात करना शुरू करते हैं, मैसेजिंग करते हैं, फोन नंबर्स एक्सचेंज करते हैं और फिर असल जिंदगी में मिलते हैं, अच्छे दोस्त बन जाते हैं और शायद शादी भी कर लेते हैं एक दूसरे से। वाह, Facebook ह्यूमैनिटी के लिए कितनी अच्छी चीज है। लेकिन हरारी ने जकरबर्ग से सवाल किया कि क्या सही में Facebook का काम दो लोगों को मिलाना है यहां पर, या फिर Facebook का काम दो लोगों को Facebook पर बनाए रखना है?
The practical question for also a, a service provider like Facebook is, what is the goal? I mean, mm-hmm. are we trying to connect people so ultimately they will leave the screens and go and play football? One model would be
Actually में क्या होता है, आपके असल जिंदगी के दोस्त आपके Facebook पर फ्रेंड्स बन जाते हैं और आप सिर्फ Facebook पर उन्हें देखते हैं, उनसे बात करते हैं, सिर्फ कमेंट्स के थ्रू और मैसेजेस के थ्रू, और असल जिंदगी में मिलना भी बंद कर देते हैं। कितने अपने Facebook के दोस्तों से आप रियल लाइफ में मिले हैं? एनीवेज, लेकिन अगर हम अपने ओरिजिनल टॉपिक पर वापस आए, यहां पर प्रॉब्लम है social media addiction. मॉडरेशन में यूज किया जाए तो Social Media अच्छे के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि कंप्लीटली बंद कर दो Social Media को इस्तेमाल करना। आफ्टर ऑल ये वीडियो भी आप एक Social Media के थ्रू ही देख रहे हो और मैं खुद जो काम करता हूं वो कंप्लीटली Social Media के थ्रू ही होता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि addiction को कैसे रोका जाए। इसका जवाब दोस्तों उन्हीं दो फैक्टर्स में छिपा है, ईज ऑफ एक्सेस और स्पीडी रिवॉर्ड। अगर किसी भी addiction को आपको रोकना है तो आपको ईज ऑफ एक्सेस कम करना पड़ेगा और स्पीडी रिवॉर्ड कम करना पड़ेगा। आज के दिन इतना आसान है Facebook खोलना कि फोन उठाया, अनलॉक किया, Facebook दबा दिया। लेकिन अगर इतना आसान नहीं होता तो क्या सही में आप Facebook को उतना ज्यादा खोलते? एक सिंपल सॉल्यूशन है, सारी Social Media की ऐप्स डिलीट कर दो अपने फोन से। यहां पर मैं अकाउंट डिलीट करने को नहीं कह रहा हूं, मैं बस ऐप्स डिलीट करने को कह रहा हूं। अगर आपको ये Social Media platform से एक्सेस करने हैं तो आप अपने फोन के ब्राउजर में इन्हें खोलकर कर सकते हो या फिर लैपटॉप पर कर सकते हो। लेकिन इसका फायदा यह होगा कि ईज ऑफ एक्सेस कम हो जाएगा, इतना आसान नहीं होगा उन ऐप्स को खोलना आपके लिए, तो आप उतना ज्यादा ये बिहेवियर नहीं करोगे। अगर ये सुनने में थोड़ा ज्यादा लग रहा है आपको तो एक और चीज आप कर सकते हो कि नोटिफिकेशंस ऑफ कर दो कम से कम। इससे हर मिनट हर घंटे आपका दिमाग कोई रिवॉर्ड एक्सपेक्ट नहीं करेगा। आप ऐप्स को तभी खोलोगे जब आप खुद से खोलना चाहो। एक्चुअली में देखा जाए सॉल्यूशन आपके addiction लेवल पर डिपेंड करता है। अगर आपको लगता है कि आपका addiction इतना ज्यादा नहीं है तो नोटिफिकेशंस ऑफ कर दो। अगर आपको लगता है थोड़ा और प्रॉब्लमेटिक है आपका addiction, ऐप्स डिलीट कर दो। अगर आपको लगता है और भी ज्यादा addiction हो रखा है, आपको उसे और भी कम करना है, तो ऐसा करो, आप सिर्फ प्राइवेट ब्राउजिंग में जाकर इन ऐप्स को खोला करो। इसका मतलब यह हुआ कि जब भी आप Facebook या twitter या instagram खोलोगे आपको ब्राउजर पर अपना पासवर्ड हर बारी डालना पड़ेगा। इससे ईज ऑफ एक्सेस और ज्यादा मुश्किल हो गया। तो सिंपल लॉजिक है, जितना मुश्किल होगा आपके लिए यह एक्शन करना उतना ही अच्छा है आपके addiction के लिए, उतना ही कम एडिक्टेड आप बनोगे। सेम चीज फोन के लिए भी कही जा सकती है। क्या आप जानते हो मेरे फोन में कोई भी साउंड ऑन नहीं रहती कभी भी, कोई भी नोटिफिकेशन आए उसकी कोई आवाज नहीं आएगी, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि नोटिफिकेशन की वजह से मैं डिस्ट्रैक्ट हूं अपने काम से और फोन देखने लग जाऊं। वैसे भी ऑन एवरेज एक आम इंसान अपने फोन को 50 टाइम्स खोलता है, तो वैसे भी जब मैं खोलने ही वाला हूं 50 बारी तो तब देख लूंगा उस नोटिफिकेशन को। यही सेम लॉजिक बहुत सारे अलग-अलग टाइप के एडिक्शंस को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आपके आसपास कोई सिगरेट की दुकान ही नहीं है, आपके लिए सिगरेट खरीदना बहुत मुश्किल हो रहा है या आपके पास पैसे नहीं है वो खरीदने के, तो ऑब्वियसली आपके लिए और ज्यादा मुश्किल बन जाता है स्मोकिंग एडिक्ट होना। अगर आपके पास गैम्बलिंग का कोई जरिया नहीं है, आसपास कोई कसिनोज नहीं है, तो ऑब्वियसली आप गैम्बलिंग के एडिक्ट नहीं बन पाओगे। अगर आपको लग रहा है दोस्तों ये जो चीजें मैंने आपको इस वीडियो में बताई ये काफी नॉलेजेबल है, आपकी जिंदगी में यूजफुल होंगी, तो मैं आपको डेफिनेटली कहूंगा मेरा कोर्स जाकर चेकआउट करिए, ज्वाइन कीजिए। सही सुना आपने, मैंने एक पूरा का पूरा कोर्स बनाया है टाइम मैनेजमेंट और प्रोडक्टिविटी पे, जिसमें मैंने डिटेल में इन्हीं चीजों के बारे में बात करी है, जैसे कि प्रोक्रेस्टिनेशन किन रीजंस की वजह से होती है और क्या सॉल्यूशंस है उन्हें काउंटर करने के लिए, कैसे आप अपनी पढ़ाई में, अपनी जॉब में, अपनी बिजनेस में प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं और जिंदगी में ज्यादा टाइम पा सकते हैं अपनी मनपसंद चीजें करने के लिए। इस कोर्स को बनाने के पीछे मेरा पर्पस है आपकी जिंदगी में सही मायनों में बदलाव लाना, और यह सिर्फ वन साइडेड वीडियो लेक्चर सुनकर नहीं हो सकता। तो इस कोर्स में ना सिर्फ वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे इस तरीके से, बल्कि एक पूरा करिकुलम चलेगा जिसमें आपके क्लासमेट्स होंगे, क्लासमेट्स के हर ग्रुप को ट्रेनर्स दिए जाएंगे, एक फिक्स टाइम स्केड्यूल पर आपको होमवर्क असाइनमेंट्स दी जाएंगी ताकि आप अपनी जिंदगी में चेंजेस इंप्लीमेंट करें, और मेरे साथ लाइव इंटरैक्शंस भी होंगे जहां पर आपके डाउट्स क्लियर हो सकते हैं। तो इतना सब ऑर्गेनाइज कराने के लिए बहुत मेहनत लगी है मुझे अपनी तरफ से, इसलिए मैं चाहूंगा जरूर जाकर चेकआउट करिए। लिंक इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप में से पहले 1000 लोग जो जाकर लिंक पर क्लिक करेंगे, कोर्स को ज्वाइन करेंगे, उनके लिए स्पेशल 33% discount है। ये डिस्काउंट आप में से सिर्फ पहले 1000 लोगों को ही मिलेगा, उससे ज्यादा नहीं है। इस कोर्स को बनाया मैंने नास एकेडमी के साथ, और अब इसका एक छोटा सा टीजर आपको दिखाना चाहूंगा।
Life is like a, uh, you know, like a treadmill, right? It's like you don't wanna increase the speed of the treadmill just to go faster, because eventually you're gonna end up like falling off the treadmill.
What if I tell you, you don't have to wake up at 5 a.m. in the morning to be productive? You don't have to work for 100 hours a day to get stuff done. You don't have to sacrifice your health or your relationships to be successful. Because productivity is all about creating balance, and I'm going to show you how to do it. In this course, I'll talk about goal setting and work-life balance based on my personal experience. This will be helpful for you whether you're an employee working in a nine to five job, an entrepreneur working on your business, a student, an aspiring creator, or even a stay-at-home parent. I've worked really hard on this course, and I truly believe this has the potential to change your life. See you in the class. एक चीज है, ये कोर्स पूरा इंग्लिश में होगा, बोला मैंने इंग्लिश में है, लेकिन हिंदी सबटाइटल्स भी आपको मिलेंगे। तो उम्मीद करता हूं वीडियो हमेशा की तरह इंफॉर्मेटिव लगा होगा और मिलते हैं फिर कोर्स में। बहुत-बहुत धन्यवाद।